भारत की माया नगरी Mumbai पर कुछ समय से Narcotics Control Bureau अपनी पैनी नज़र बनाए हुए है। इसमें NCB की तरफ से की गई छानबीन में कई बॉलीवुड एक्टर्स के नाम भी ड्रग मामले में सामने आए हैं। तो वहीं इस बार भी NCB ने समुद्र के बीचों बीच एक बेहद ही सीक्रेट मिशन को अंजाम दिया है। लेकिन इस खास ऑपरेशन का क्या है दिल्ली से कनेक्शन, जानने के लिए देखिए हमारी ये रिपोर्ट। NCB की टीम ने Mumbai से गोवा जाने वाली क्रूज शिप पर एक ऐसी कार्रवाई को अंजाम दिया जिसका अंदाज़ा किसी को भी नहीं था। इसमें NCB ने किसी घर, पब या बार में नहीं, बल्कि एक शिप पर हो रही ड्रग पार्टी का पर्दाफाश किया है। एजेंसी ने यह छापेमारी मिली एक सूचना के आधार पर की थी। इसके तहत वो बिना किसी को भनक पड़े आम यात्री बनकर शिप में घुसे, जिसमें पहले तो उन्होंने पार्टी के शुरू होने का इंतजार किया, लेकिन जैसे ही शिप समुद्र में पहुंचा वहां मौजूद लोगों ने ड्रग्स का सेवन करना शुरू कर दिया। इसके बाद NCB की टीम भी तुरंत एक्शन में आ गई। इस दौरान NCB ने अपने सीक्रेट ऑपरेशन को अंजाम देते हुए कोकीन, हशीश और एलडी जैसे ड्रग्स समेत करीब 10 आरोपियों को रंगे हाथों पकड़ा है, जिसमें 2 महिलाएं और 8 आदमी शामिल हैं। समीर वानखेड़े के इस ऑपरेशन में पकड़े गए आरोपियों में एक आरोपी बड़े बॉलीवुड एक्टर का बेटा भी बताया जा रहा है। साथ ही सूत्रों के हवाले से ये भी कहा गया है कि इस ड्रग्स पार्टी मामले में NCB Bollywood actor Shahrukh Khan के बेटे Aryan Khan से पूछताछ कर रही है। वहीं सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ये क्रूज शिप भारतीय कंपनी कॉर्डेलिया की है, जिसकी ओपनिंग लगभग 2 सप्ताह पहले ही हुई थी। बता दें कि इस ड्रग्स पार्टी का आयोजन फैशन टीवी इंडिया और दिल्ली की नमस्कार एक्सपीरियंस कंपनी की ओर से किया गया था, जिसमें 1800 यात्री मौजूद थे। वहीं फिलहाल तो NCB पकड़े गए आरोपियों से पूछताछ करने में जुट गई है। साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि जल्द ही पार्टी के आयोजकों से भी पूछताछ की जा सकती है, जिसके बाद अब आगे ये देखा जाएगा कि इस मामले में और कितने लोगों का नाम सामने आता है। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर करें और अन्य सभी खबरों के लिए जुड़े रहिए Media Darbar के साथ। धन्यवाद।